Welcome back everyone, and इस एपिसोड में हम लोग बात करने वाले हैं jupiter wagons limited के बारे में। अच्छा डाउनफॉल जो है इसके अंदर देखने को मिल रहा है, बट यहाँ पे सबसे पहले एक ओवरऑल एस्पेक्ट समझते हैं इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री का, उसके बाद आपसे जो है वापस इस कंपनी के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो इस एपिसोड के बाद में आप लोग सब इसके बारे में देखना, इंडिया फ्रेट कॉरिडोर। तो यहाँ पे हो क्या रहा है, इंडिया के अंदर एक डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर्स बन रहे हैं। अब ये क्या होता है सबसे पहले उसके बारे में बात करते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे आज अगर आप देखोगे जो मालगाड़ी है वो उन्हीं रोड्स पे चलती हैं, उन्हीं ट्रैक्स पे चलती हैं जहाँ पे जो है पैसेंजर ट्रेन्स चलती हैं, एंड जिसकी वजह से टाइमली डिलीवरीज नहीं होती है, डिलेज होते हैं उसके अंदर, और यहाँ पे कहीं ना कहीं जो फ्रेट्स है उनको भी थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। अब जो है इस कॉरिडोर के थ्रू यहाँ पे जो है डायरेक्ट एक रूट बनाया जा रहा है जिसपे सिर्फ और सिर्फ मालगाड़ी चलेंगी, एंड उनकी क्वालिटी को बेटर किया जा रहा है, उसके लिए नई डिमांड आएगी, तो वहां पे बहुत ही मेजर एडवांटेज मिलेगी इन कंपनीज को। सिर्फ जुपिटर वैगन की बात नहीं कर रहा हूँ, इसमें तीतागढ़ रेल सिस्टम हो गया, जितने भी इसके पीयर हैं, बड़े ऑर्डर्स किसको मिलेंगे जब टाइमली मिलते रहेंगे वो हम आपके साथ में डिस्कस करते रहेंगे। बट आप इसके बारे में जरूर पढ़ना, तो आपको एक मेजर आइडिया लगेगा कि नेक्स्ट 4-5 इयर्स में इन कंपनीज के पास में अच्छे बिजनेस आने के चांसेस हैं। अब अगर आप यहाँ पे देखोगे तो वेस्टर्न स्ट्रेच जो है to be ready by the end of financial year 24, तो आप ये देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे पॉइंट्स है जो हमें देखने को मिल रहे हैं इसके अराउंड पे। ये फैक्टर आपको जरूर देखना चाहिए। 12 सितंबर 2023 लास्ट 50 पैसे का डिविडेंड हमें कंपनी के द्वारा देखने को मिला था। यहाँ पे एक आर्टिकल मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि look at the intrinsic value of Jupiter wagon. ये 255 एस्टिमेट वैल्यू लगाते हैं, बट आपको यहाँ सीखने को बहुत कुछ मिलेगा कि इन्होंने इसको एक्चुअल में कैलकुलेट कैसे किया। एंड अगर आप देखोगे तो वो फेयर वैल्यू के पास ही स्टॉक ट्रेड कर रहा है। अब अगर हम लोग बात करते हैं इन कंपनीज के बारे में, स्पेशली शिपिंग कंपनीज के बारे में एंड ट्रेन्स जो वैगन्स कंपनीज हैं उनके बारे में अगर हम लोग बात करते हैं तो उनमें जो करेक्शन है वो थोड़ी सी स्ट्रॉन्गर नोट पे, क्योंकि इनमें ब्रेकआउट्स भी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्गर नोट पे थे। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मुझे लगता है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आप लोग होल्ड कर रहे हैं इस कंपनी को। और चलो उसके बारे में बाद में बात करेंगे। मार्केट कैप 11,000 करोड़ का है, स्टॉक का भी 63.8 है, इंडस्ट्री के पी से काफी ऊपर है। यहाँ पे अगर आप देखोगे डबल नहीं है बट क्लोज है उसके। सेल्स ग्रोथ फैबुलस है, ये सेल्स ग्रोथ स्टैटिक रहेगी कि नहीं ये कहना बहुत ज्यादा मुश्किल है डेफिनेटली। अभी ROE 16% से भी ऊपर है। अच्छा एक चीज कहना चाहूंगा, बाद में बोलना भूल जाते हैं, अगर आपको एपिसोड पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, it really means a lot to us. तो यहाँ पे जो है एक फैंटास्टिक ग्रोथ हमने विटनेस करी 2020-21 के बाद में, जहाँ पे बड़े कंपनी के पास में ऑर्डर्स आए एंड उसके बाद में कंपनी सस्टेन कर पाई। तो यहाँ से जो ग्रोथ आ रही है वो जबरदस्त है कंपनी की। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन के अंदर बहुत अच्छी ग्रोथ है। एंड जहाँ कंपनी 2018-19 में लॉस कर रही थी, 90 करोड़ का यहाँ प्रॉफिट बना था, जो प्रॉफिट है वो 125 करोड़ हुआ।
अब एक कॉमन क्वेश्चन यहाँ पे उठ के आएगा कि जब 90 करोड़ का प्रॉफिट बना था, ईपीएस 9 रुपये 90 पैसे था, 125 करोड़ का प्रॉफिट बना तो ईपीएस कम हो गया। तो बेसिकली होता क्या है, यहाँ पे जब डाइल्यूशन होता है तो इक्विटी डाइल्यूट होता है तो यहाँ पे ईपीएस जो है वो कम होता है। अब शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर आप यहाँ पर देखोगे तो 2019 का तो खैर डेटा ही नहीं आ रहा है, बट यहाँ पे पब्लिक के पास में अब जो है वापस से हमें स्टेक थोड़ा सा बढ़ता हुआ नजर आया। अब उस समय का डेटा अवेलेबल नहीं है, इसलिए यहाँ पे इतनी मेजर बात नहीं कर पाएंगे उसको लेके, बट अगर आप यहाँ पे ईपीएस का फॉर्मूला देखोगे तो वो आपको क्लैरिफाई हो जाएगा, net income upon number of share holders, तो वो एक फैक्टर है। एनीवेज, प्रमोटर्स ने अपने स्टेक में पोजीशंस बनाई थी यहाँ पे जून 2022 तक, एंड उसके बाद में थोड़ा सा स्टेक डाइल्यूट करा है यहाँ पे। हमें लगता है इतना डाइल्यूशन हेल्दी है, पैसा भी चाहिए डेफिनेटली बिजनेस करने के लिए। FIIs DIIs के पास में स्टेक थोड़ा सा कम है एंड वो काफी ज्यादा फ्लक्चुएट भी करते हैं अपने स्टेक को, वो एक फैक्टर है जो मुझे लगता है यहाँ पे देखना चाहिए। बोरोइंग्स डेफिनेटली कंपनी बढ़ा रही है क्योंकि ये कैपेक्स कर रहे हैं यहाँ पे, इनके पास में ऑर्डर्स आ रहे हैं तो डेट की जरूरत पड़ रही है यहाँ पे कंपनी को। अगर हम लोग यहाँ पे करंटली बात करते हैं, देखो तीन क्वेश्चंस का मेजर आंसर रहेगा यहाँ पे। एक, नए पोजीशन जो बनाना चाहते हैं, तो देखो मैंने जो शुरू के अंदर आपको सारी कहानी बताई कि इंडिया के जो फ्रेट कॉरिडोर्स बन रहे हैं एंड किस तरीके से डिमांड उनकी और ज्यादा बढ़ सकती है, तो वो इसी हिसाब से बताया था क्योंकि हम भी उस पर्टिकुलर नीश में पार्टिसिपेट करना चाह रहे हैं एंड हमारे पास में जुपिटर वैगन भी है और तीतागढ़ रेल सिस्टम्स भी है। हम लोगों ने एक इनिशियल पोजीशन बनाई हुई है लॉन्ग टर्म को देखते हुए, एटलीस्ट यहाँ से 2 से 5 साल का होल्ड करने का विचार हम लोग का है। अब सेम पॉइंट आता है, अगर आपका लॉन्ग टर्म विजन है तो हमें लगता है this is a good time कि जहाँ पे आप एक इनिशियल पोजीशंस बना सकते हैं। अब अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पे करंट बायर्स की जिन्होंने ऊपर के लेवल्स पे बाय किया हुआ है, देखो मुझे लगता है आपको अपने स्टॉप लॉस के साथ में स्ट्रिक्ट रहना चाहिए था अगर आपका लॉन्ग टर्म विजन नहीं है और आप सिर्फ मोमेंटम का फायदा लेना चाह रहे थे, क्योंकि अब वो चीज़ जो है थोड़ी सी खत्म हो गई है एंड जब तक मार्केट के अंदर ये प्रॉब्लम सस्टेन करेगी, मार्केट के जो रिकवरी लेवल्स हैं वो 18,875 है, इसके नीचे जाता है तो और प्रॉब्लम हो सकती है। तो मुझे लगता है वो मोमेंटम अभी आप कुछ दिनों तक एंजॉय नहीं कर पाओगे। हाँ, अगर आप पुट साइड्स पोजीशन बना रहे हैं वहां पे आप एंजॉय कर पाओगे। इस पर्टिकुलर कंपनी की बात नहीं कर रहा हूँ, इन जनरल बात कर रहा हूँ। जैसे हम लोगों ने पर्सनली मिड कैप पुट में पोजीशन बनाई हुई है। थर्ड आता है जिनके पास में प्रीवियस पोजीशंस है। अगेन देखो, अगर आप एक बहुत अच्छे प्रॉफिट पे बैठे हो तो हमें लगता है कि कंपनी का फ्यूचर जो है यहाँ से और ज्यादा ब्राइट है एंड जिस तरीके के ब्रेकआउट्स यहाँ से देखने को मिले हैं तो हाँ थोड़ा टाइम लग सकता है, इस जोन के अंदर स्टॉक फंस सकता है कुछ समय के लिए, नीचे जाके इस लेवल पे भी सपोर्ट बना सकता है। तो ये चीजें अभी पॉसिबिलिटी है। अगर आप बाद में पोजीशंस बनाना चाहते हैं वो भी वायबल है एंड अगर आप यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं मुझे लगता है वो भी वायबल है, क्योंकि आप लोग ऑलरेडी एक अच्छे प्रॉफिट पे बैठे हैं, तो वो एक फैक्टर आपको यहाँ पर देखना चाहिए। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अपनी रिसर्च जरूर करना and I will see you guys in the next episode.